कही गई बात को दूसरे को बता देना ही नरेशन है इसलिए टॉपिंग महिलाओं का फेबरेट होता है कि नरेशन कभी भी स्टिंगल स्टेट्मेंट का नहीं होगा कोई भी साइन इस कौमा के बाहर दो गई तो वो कि साड करता हूं आज वो क्या कुछ नहीं कराऊंगा वो कि कलास लंबा लेना होगा मुझे कि नरेश कि आज कुछ बच्चे भी यहां पर दिख रहे हैं तो नरेशन बच्चपन से आपने कहीं ने कहीं सुना होगा कि नरेशन क्यों पढ़ना चाहिए कि इतने माक्स का आता है क्या जरूरत है हर चीज पर चर्चा होगी फिर क्लास आगे बढ़ेगा सबसे पहला काम जो नरेशन वर्ड टेर्म है नरेशन यह वर्ड अपने इसके भी अंत में आई ओ इन लगा होता है वो नाउन होता है राइट क्या होता है यानि यह वर्ड बना है नरेट से नरेट नरेट जो वर्ड है इसके ही तो वर्ड नन करना ब्याख्या करना किसी के चरित्र को चित्रन करना नरेट कर लाता है बस वहीं नरेट वर्ब से एक वर्ड नरेशन लिया गया है नरेशन का जो रियल मिनिंग होता है वो होता है स्टेटमेंट स्टेटमेंट का मतलब होता है स्पीच स्पीच और स्टेटमेंट दोनों एक ही चीज़े हैं तो narration का exact मतलब speech होता है statement होता है और जो हम statement किसी को देते हैं वो statement देने का तरीका में अंतर होता है उसी अंतर को हम narration के अंतरगत पढ़ते हैं direct और indirect नाम दे करके अब direct indirect नाम को देते हैं उसके आऊंगा अब आपी फिलास में ते ही narration topic narrate word नेट जो क्या है जी वर्व है यह क्या है वर्व है जिसका मतलब होता है चिरित्र चित्रन करना ब्याख्या करना बताना नेट का मतलब होता है अब narration topic से ही जो आपकी exam में question होता है जैसे मैं बात करू यूपीए सी में तो यूपीए सी में लगभग जो है 5 प्लस मार्क मार्क्स के प्रस्ट पूछे जाते हैं अगर मैं बात करूं ऐसे सी का ऐसे सीजियल भी बोलते हैं इसको या फिर CPO की बात करूं तो narration topic से मांग चलो कि 27 प्लस question पूछे जाते हैं tier 1 tier 2 मिला करके tier 2 में 25 तो पीटी में पूछ रहा है ठीक है तो 27 प्लस मतब 30 उसक्यास पास आप से पूछेगा आप सोचो एक topic और 27 question तो इस topic को हलके में लेना उचित नहीं seriously पढ़ना पड़ेगा चुकि 27 question अगर है 25 ही पूछो मान लो तो 25 में मान चलो कि मैं आपको ऐसा class बना दूंगा कि 25 में 23, 24 आपको पांच मिनट के अंदर बन जाएगा एक आदर कोशन हर जगह तो तो तफ रहता है और घुमाता है वो भी आप टाइम लगा दूंगा हो जाएगा लेकिन 25 सटाइस नमर आपको बन जाएगा गरेंटिड है बस class को focus करो बाहरी किताब तची मत करो कौन क्या बोला कौन किताब क्या लिखता है उसको टची नहीं करना है फिलाल influence मेरी रहना है अब नरेशन टॉपिक से statement होता है speech होता है एक question का value है और इसमें और क्या है तो यह spoken में भी बहुत बड़ा भूंगा निभाता है कि अब तक जो 10 और वहाइस में प्रहा वह आपने प्रहा सिंगल स्टेट्मेंट और नरेशन का मतलब ही होता है बढ़न करना तो double statement अब जब ही दोगी तो इसमें आपको एक statement से ब्याख्या नहीं कर तो इसमें व्यक्ति को समझाने के लिए एक से ज़्यादा statement देना पड़ेगा तो पहली बात इसका सर्ति है कि नरेशन कभी भी सिंगल स्टेटमेंट का नहीं होगा नरेशन कभी भी एक क्लाउज का नहीं होगा नरेशन जब भी होगा तो एक से ज़्यादा क्लाउज का होगा नरेशन में एक संटेंस नहीं हो सकता जब भी होगा तो एक से ज़्यादा संटेंस होगा यानि आप इसमें double clause पढ़ने जा रहे हो तो double clause तभी जुड़ता है जब बीच में conjunction होता है जब बीच में क्या होता है? conjunction तो बीना conjunction का narration नहीं होता यानि जितना भी statement होगा सब में जोडने के लिए क्या हैगा एक? conjunction हैगा यानि दो statement को जोडने के लिए बीच में एक जुड़ाओ करने वाला connector होगा जिसको conjunction कहते हैं और conjunction के बरैटी अलगलग होगा जो हम लोग पढ़ते है राम सेट देट तो देट क्या है? conjunction है तो देट के जैसा और भी conjunction इसमें आ सकता है कोजरूने की देट ही आएगा clear? बपिस आते हैं अब प्रशन उठता है हाँ पर कि इतने प्रशन के पूछे जाएंगे तो क्या का इसका आइडिया होगा? क्या का होगा? तो राइटिंग के स्कील्स और स्पोकेन में भी एकाम आता है अब हमने कहा कि नरेशन जो वर्ड है ये नरेशन वर्ड आपके लिए जो आएगा जो आपके लिए आएगा वो करना क्या है? कि नरेशन टॉपिक में हमने कहा कि जो पार्ट होता है वो स्पीच होता है क्या होता है बाबू? स्पीच और स्पीच जो होता है वो दो तरह का होता है एक सिधा सिधी और एक इंडरेक्ट अब प्रशुरता है अब प्रशाइक्ट ओर इंडरेक्ट नर्रेशन क्या है ट्रेंगल होता यानि इसमें तीन व्यक्तिन वॉल्व होगा ही होगा, तीन व्यक्तिन वॉल्व, एक बोलेगा, एक सुनेगा, और इसे बारे में हम बात करें, बाई जब भी ब्याग क्या होगा, तो सामने बातों सुनेगा न कम से कम, तो अपने मन से क्या बोलेंगे, तो इसमें तीन व्यक् तुम आलसी हो, तो मैं भगर बोलने बाला तुम हो गआए सुनने बाले और एक तुम को कह रहा था याँ मैंत हम नहीं कह रहे है, क्वा मुआ हो रहा है तुम्हारे बारे में वात ऊतको ना तो तीन भर को लिए तु निरेशन हमेंचा ट्रैंगल पर चलता है एक बोलेगा, एक सुनेगा और इस यह वारे में बात करेंगा तो अब जो बोलने वाला होता है आप खुद अपने life को देखना अगर खुद के life को समझ लिया तो narration समझ लेगा तूँ कैसे? narration हमेशा किसी की कही गई बात को दूसरे को बता देना ही narration है इसलिए टॉपिंग महिलाओं का फेवरेट होता है क्या कहा किसी की कही गई बात किसी की दूसरे को कह देना ही अगर हिंदी में लिखा है डिफिशन तो ही होगा किसी की कही गई बात को दूसरे को बता देना ही निरेशन है बसमें ना तो किसी की बात कहा अब मन में पच नहीं रहा है उगल दिया यहां तो वेन भी टेख देख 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 स्पीकर कोई और है स्पीकर कोई उस स्पीकर ने कहा और उसी की भासा में हमने इसको कह दिया युशंहे कहते हैं डिरेक्ट को से समझता हूं चार्श कि हमने कहा मैं इमानदार हूं या मैं डॉक्टर हूं कुछ भी लिख सकते हो मैं इमानदार ह्ऑं ठिक अभी से हमत लिखो में 128 опять हैं कि मदारए कि नहीं है मैं Hum एक आब में बोल रहा है जैसे हमनोग हमने कहा मैं हिमानदार हूं तो तुमने उससे कहा कि सर कह रहे थे ना मैं इमानदार हूँ अब सुचो कोई से तो मैं अपने बार में कहा ना लेकिन अगर जो जिसे तुमने कहा उस सर की बात नहीं सुना तुमसे नहीं सुना तुमसे और सुन लिया मैं इमानदार हूँ तो बोलो communication gap हुआ कि नहीं होगा इसको फिर समझा रहा हूँ जैसे तुमने कहा उससे कि सर कह रहे थे मैं इमांदार हूँ तो इमांदार मैं हूँ ना लेकिन तुमने बोला सर कह रहे थे और ये लड़की सुनी ने कि सर कह रहे थे बसे सुन क्या ली मैं इमांदार हूँ आधी बात सुनी आधी तो चिला पड़ी तुबल कहीं मांदार बन रही हो हुआ ना तो communication gap इसलिए direct speech से speaking नहीं किया जाता है और राइटिंग किया जाता है जरुद पड़ा है इसलिए इसको inverted comma के अंदर रखा जाता है ताकि एक statement है इसको पढ़ने से पहले इसको जान लो समझा inverted comma के महत्व क्या समझा या मतलब separate कहा गया कि ये आदमी कोई तिसरा बंदा है हाँ इसको bond भी से घिर देंगे भाई तुम्हें खास प्रकार के हो ये communication gap करने बाला है gap ने करेंगा जी मैं आधा बात खा गया और आधा बोल रहा है और मैं यहां बोल रहा हूँ मैं हमन दाथ हूँ तो when we take the exact word of the speaker यानि ये speaker जो है उसको exact word को लिया जैसा बोला वैसा ही बोल दिया तो उसका नाम क्या होगा इन डेट क्या कहता भाई वह कहता हूँ तो यहां पर मैं कौन है वह यह कहता है वह कहता है कि वह ही मांदार है वह कहता है कि और यहां पर वह कौन है यही बाला हूँ वह कहता है कि वह ही मांदार है तो यहां पर वह कौन है ठीक है तो यहां बहु है न भी तुम नहीं बोलना चाहो। для के बारता जब कर चल रही है तो तो कारो हो भैए भुम एक भुम, तो एगर पहला लाइन नहीं भी बता है, और पता है लुग credit हो चल रही है यानि यही चीज speaking में, writing में यूज की जाती है, और इसलिए इन वर्जर कौम में नहीं होता है हटाते हो इसको ठीक है, यानि in this case we don't use the exact word of the speaker, in this case we take the sense of the statement of the speaker and we explain that statement in our own words, that is called indirect speech, भासने बेस बात को यानि हम लोगा लेते हैं, sense we take the sense of the statement of the speaker, we take the sense of the statement हमने आपे sense लिया कि मैं कहरा, तो क्या कहूंगा वह कहूंगा clear हुआ, तो direct और indirect मतलब हुआ कि direct हमेशा कौम में होता है और indirect कौम में नहीं होता है तो यह हो गया direct speech और यह हो गया indirect speech, हिंदी में क्या पती, चलिए तो अब हम लोग narration स्टार्ट करते हैं और तरीके से लिखिए, उसको लिखाने का मैं प्रयास करता हूं narration लिखिए जो हिंदी लिखा है ना उसी का अंग्रेजी यहां पर लिखा है जो यह लिखा है ना उसी का हिंदी यह लिखा गया मतलब थ्वासा अलग वे में लिखा गया है सेम नहीं है line by line कि हमने एक साथ दो बैचा स्टार्ट किया है एक ब्रिलियंट बैच के नाम से जो कि foundation course है जिसमें लिखना पढ़ना बोलना सब आएगा लेकिन यह ब्रिलियंट बैच उनके लिए है जो हिंदी से इंगलिस मेडियम बदलना चाहते हैं वो चाहते हैं DM बनना, collector बनना, IS बनना वो चाहते हैं हिंदी परपर के बोर गया I want to change my medium यानि हिंदी से इंगलिस मेडियम बदलना चाहते हैं राइटिंग स्किल्स नहीं आता एक लाइन समझ में नहीं आता हिंदू पढ़ते हैं मैगजिन पढ़ते हैं कुछ ही पढ़ते हैं इंगलिस में समस्या है foundation batch ब्रिलियंट बना दूँगा छोड़ूगा नहीं एक भरम जाल में नहीं रहो कहीं नहीं कोई तक्कर में नहीं है सीधा आ जाओ इससे बेहतर क्लास कहीं जहलावा नहीं में जाना है यहीं बैच सिखा सकता है धनमेंदर सरी सिखा सकते हैं आपको अंग्रेजी चुकि basic सिर्फ यहां पे होता है advance सिर्फ यहां पे होता है exam का त्यारी यहां पे होता है तो यह मिलेगा साथ-साथ आप spoken में perfect बनना चाहते हो तो संदीप का बैच है यहां पे संदीप स्टार्ट किया है perfect बैच तो यहां से आप perfect बैच साम को साह 6 बजे 10 बजे ब्रस किया English Foundation से और दिन भर बोला साम को साह 6 बजे बन गए perfect English में संदीप के साथ और बिल्कुल नया बैच लेकिन सबके सब बैच मिलेगा कहा क्रांतिकारी English App पर चुकि क्वेशन भी आपको दे रहा हूं और सारा काम कर रहा हूं मेरे दोस्त आप कमेंट करो एक वार लिखते भी रहो कि आप हो को नाम भी लिखते रहो और क्वेशन का अंसर बताते रहो ए सही कि बी सही आप देखते भी रहो ए सिर्फ एड में इसले कर रहा हूं कि आप जानते नहीं हो तो जनकाई ले लो और देखते रहो एक वार मुस्किल से हमेशा घबराना नहीं है नहीं आता कोशन कोई बात नहीं डहरो नहीं है लेकिन इस बैस को जोइन कर लो चुकि इस पर को ताह कर डिया एक दिन नहीं पहनेंगे नहांगे चलेगा लेकिन ब्रेन को अगर शार्प कर लिया तो मा देखो ना इन द wonder को को spoken core foundation को दोनों course को हमने start कर दिया 50% नहीं 90% discount में और वो भी इतना इतना करके नहीं मात्र मात्र call कर लो नमबर दिया जा रहा है call कर लो लिख लिए हां तक चलिए अब बोर पर धान देजिए हमने क्या बढ़ाया दो clause होगा subject plus verb कॉमा inverted कॉमा subject verb other word inverted कॉमा close इस तरह के बनावट कहीं दिखता हो तो उसका नाम रखना direct speech अगर ऐसा बनावट कहीं दिखे तो क्या नाम रखोगे ऐसा देख बनावट अब इसमें क्या क्या गलतियां हो सकती है वो देखिए यह inverted कॉमा जब राइटिंग कर रहे हो आप तो बच्चे गलती क्या करते हैं कि inverted कॉमा यहां लगा दिए और फूल स्टॉप देदिए यह गलत यह क्या है आपको लेगा ठीक तो है जगा पर कोई भी साइन इस कॉमा के बाहर दो गए तो वह गलत हो जाएं कि यह बॉंड्री तक ही इसका इलागा है तो बॉंड्री से बाहर जो भी काम कर रहा हो सब हवा में सब कहां है हवा में किसी काम का तेरा उसे कहते हैं पंक््चुएशन एरर यह हिंटए इससे क्याकिम पंक्चुएशन या सब डिक्का न इसकी कुई भी साइंस बाहर नहीं वहां चाहे है तो करना क्या चाहिए सहर हम इसका तो कर energy को दूर लगात उच्वा साइज है इसका तुम एरिया बढ़ा दो जिसे गाव में खेत भाई घर बनाए है हम आगे चार कठा छोड़ दिया खाली कोई दिकत नहीं को आगे जितना खुरा छोड़ दे अपनी कभजान पूरा हो गया तो कभजा पूरा करो जगह अब इतने दूम तो यहां फुलिश लोगा तो कोंटर के पहला चीज दूसरा चीज यहां तक समझ में आ गया तो इसे हम कहते है क्या भाई इसे कहते हैं इंवर्टेट अब कॉमा नहीं बोलेंगा दो है ना तो कॉमा इंवर्टेड कॉमा इसका नाम है कॉमा अब यह क्या है सब्जेक्ट यह क्या है वर्ब तो यह वर्ब जो है अकसर जो स्टार्टिंग में जो बोलता है कॉमा जो फ्री है वह मैंसा रिपोर्ट करता है को उसने कहा यह कहा वो कहा नहीं उता सास बोलती है पत्नी बोलती है पत्तिस तुमार से कहा है की नहीं तो मैंसा क्या करता है रिपोर्ट करता है इस ó हाह की होता है को रेपोर्टे भर को ठीक डा मैं रिपोर्टिग भर और यह सुनता है सों यह बहुता है इस दि são अपृर्टेड स्पीज कि 200–30 में क्या कहना और इसो कहना RS तो ये दो नाम हो गया इसका reporting verb और reported speech लिखते रहो comma हो गया, inverted commas हो गया reporting verb हो गया reported speech हो गया जब commas बोल दिया तो double हो गया inverter commas ही बोलना पड़ेगा double को बोलेंगा कभी-कभी single भी उच करता है राइटिंग में highlighter से highlight करने के लिए लेकिन वो इंवरेट को नहीं बढ़ जागा नहीं सिंगल यहां नहीं होता लिट्रेचर में उसको highlight करने के लिए कहते हैं वो वो ना उनरेशन नहीं है वो बस उस वर्ट करने के लिए तो यहां तो समय में आ गया जिसका वो रिपोर्टेड स्पीच आरेस और अरभी अब अगर मैं आरभी बोलूं तो दिमाग वहां रखना आरेस पूर्दिमाग यहां रखना अबस इनफॉर्मेशन नहीं बस आ रखना एक फैमिली से पर्चे कर वा दिया कोया पति यहां तक कॉपिकर लिया कर लो यहांं तक बात समझ में समें आप सबको आ गया है अब स één बैस अब देखते रहे हैं मैं क्या क्या कर रहा हूं मैं आप व्किमों गाल जाइए इसे कहते थे आर भी इसे कहते सबाबभी अबशा इसे हैं पुए Suzuki कि यह स्वतंत्र है कि नहीं है कोई भी चीज बॉंडरी के अंदर है तो दबा हुआ है बोलो एक बॉंडरी के अंदर है इसको इसे मतलर है और नहीं इसको क्योंकि एक कॉमा लेकर साइड हो गया एक कॉमा के अंदर भी साइड हो गया तो इससे इसका कोई संबंध है अब चाह सो ऐसा मस्य सुचना कि राम स्यद्धी होगा रामसेंच रामसेड्ध राम विं छोटा था को диक रामbeit है रामिषयों प्लाइबस ना रामी सेंग जो परऑशेंच कर सकते हैं अ राम मत स्केंग तो बच्चा लोग सुखता है राम से धी होना चाहिए लोग ठेके यह भी किसी भी टेंस में मैं तुमको राइटिंग आप्रोच भी साथ मेले चल रहा हूं तो वो लिखने का मन के लिखो लिखो अंग्रेजी बोलने गहें बोलो इंग्रेजी एकजाम की पाइन रहा हूं एकजाम का प्रैक्टिसु करवाओं क्लस्में तो यह था गजास प्राइबी किसी पिटेंश यानि इसको उससे मतलब नहीं तो प्रजेंट पास्फूचर आई हब गोन हो चाहिए भी गोंगों कुछ भी हो वाक्लियार बापीस एक-एक पॉइंट हैलेट कर रहा हूं ताकि आपके मन से पहले दर को मिटा रहा हूं पहांगा राम से अब देखो यह दोनों सो तंत्र है अलग-अलग अब यह स्टेटमेंट है यह रिपोर्ट करता है तो इन दोनों जब तक मिलेगा नहीं रिपोर्ट होगा कैसे तुम ट्रेल में यह जा रहा हो तुम उस सबखेंगे सुए चैनल चेंल भटे हो अब कोई पर नहीं करने कि चेड़ना पढ़े गां मैं अलग अलग सबétais अलग civics करने कमरेक दिस्रिक का है लेकिन सब जारा कि हार भीहार राजजानी से प्रकड़ लिया तो आम साम्य साम तो जब initiate करेगा तो था दूसरे का उसको जोड़ना पड़ेगा ना तो जोड़ेंगे किसी को किसी से तो सबसे पहला जो इन दोनों बाधा है वो कौन है कौमास एनि सबसे पहला बॉंडरी को हटाना पड़ेगा ना कीगों में कि हम धर्में से बात करेंगे तो मुझ बाखे जा फिर पूरा तरिन तो बोलो फिर तो कहने मतलब यह है कि यह सो तंद्र हो रहे भी लेकि उसको जोड़ना है तो सबसे पहला काम को हटेगा कौन हटना पड़ेगा अब हटाने के लिए तुम कौमा हटाने के लिए तुम कनेक्टर्स अपने मन से नहीं लगा सकते कुछ भी तुमको इस घर से पर्मिसन लेना पड़ेगा पर्मिसन? विदाउट पर्मिसन किसी घर के बॉंड ही तोड़तेगा तू नहीं ना? तो इसका मतलब यह हुआ कि यह सेंटेंस के नेजर को जानना पड़ेगा और इस सेंटेंस का नेजर पहाया है पांस्त रहका बोलो सेंटेंस पांस्त होताँ कर नहीं होता है assertive, interrogative, imperative, obstative और 23 तो आपको पहचानना होगा कि किस नेजर का है अगर पर्मिसन दिया तुमको इसको करना पड़ेगा, change, करना पड़ेगा, इस कौमा को हटाओगे तो लगाओगे, conjunction, क्या लगाओगे, इसी conjunction का एक नाम दे दिया, master rule, क्या नाम दे दिया, उस conjunction को, कपती, कब, जब इसके nature को हमने क्या किया, जाना, क्या पोजिटिव है, क्या सर्टिव है, क्या क्या सर्टिव है, क्या सर्टिव है, क्या सर्टिव है, जैसा नेचर हुआ, उसके उनसार कौन सा connectors लगेगा, उसी का नाम क्या है, master rule, तो क्या लगाने आ गया तुमको, अनेक्टर लगाने आ गया, आया नहीं है, बस यह जन्म कैसे हुआ करे तो उस बीच दोनों के nature, उसक जानेंगे, क्योंकि बॉंडरी इसके दरना है, उस बॉंडरी को हटेगा, तो पूछूँगा क्या हटा दू बॉंडरी, बात करना चाहता हूं, क्या हटा दे, लेकि मेरा यह सभाव है, जेलना पड़ेगा तुमको, कोई बात नहीं जेल लूँगा, तो हो गया, master, clear, तो जन्म हो गया किसका, master rule, एक रूसमाज में आ गया, अब master rule पढ़ना पड़ेगा ना, तब master rule में क्या पढ़ोगे, किसका nature plus connectors, एक ही जी सिखा हम ने भीज में, दूसरा कुछ नहीं, अब अगला पॉंच छिखते हैं, एक कास में आ गया, अब क्या था, कि तुम्हारा connectors हट गया, sorry, यह हट गया boundary, अब boundary हट गया, तो यहां पर क्या लग गया, अब, अब, तुम्हारा सी नहीं किसी कहां घूच जाएगा, अपने label के लोग के साथ ही बात करेगा, अब तू लड़का है, तो लड़की सा तू घुम जाएगा, तो राष्टपती प्रधान मंत्र किसे करेगा, तो राष्टपती बात किसे करेगा, सेम बंदा से, और प्रधान बात किसे करेगा, यानि subject का nature मिलना चाहिए, अब train में बैठे हैं सामें सामने, तो लड़की लड़की जैसा बात करेगा, लड़की जैसा बात करेगा, लड़की जैसा बात करेगा, तो से बात किस्ते और बहर बात कहां करेगा मतावा के लिए हर पॉइंट को बारी की सिखो पुल्टा-पुल्टा सीखो कि काम खराब यही बेसिक क्लास है इस तरह के अगर कॉंसेट दिखते हैं तो उसे बोलते हैं जेनरल रूल यानि जेनरिक रूल टोटल तीन रूल पर काम करूंगा मास्टर जिसमें क्या पढ़ते हैं कंजंग्शन दूसरा बने जेनरल में क्या पढ़ते हैं सब्जेट और बस खत्म गानी एच बस दिमाग में विजुलाइज के लिए रखो तो आगे दिकत नहीं होगा और आज दिकत हो रहा है तो आगे अब दिकत होगा नासुर बन जागा हां कि गांग्शन लग्या कॉमा हट गया अब बचा गया अब बचा या दून में इंट्री हो रही है घर में तो इंट्री होगी तो इक से मिलेगा एक से मिलेगा अब सुनों इसे ही नहीं मिल जाएगा कि सब्पिजयक के निचर को देखना पड़ेगा है बीचर को कि भाई तुम हो कौन से निचर के और तुम हो तब कुछ भाज़तें बरदासितों करनी पड़ती है दूसर nutrimento अब त Jadi में तो पत्ति में मूझ कहां में धुसरे मूझ नहां तो पत्त उसी प्रकार यह भी compromise करता है भो जादा यह देखे मालो यह फर्स्ट परसंट यह थर्ड परसंट यह थर्ड यह सेकेंड यह फर्स्ट तो महमना गरवा सकता है ना तो इन दोनों को होते कितने परसंट तीन अब जेट का मतलब तीन परस्ट परसंट परसंट और भी थर्ण परसंन है तो इस सबडेक्ट hiç नहीं हो सकता है यहाँ यह भी तिन हो सकता है पर्स केंड तो ऐसा कुनियम तोड़े कि हाँ इस लिए शबकान नेचर अलग रहा तो क्या करना ताल मेल को पढ़ना प्रया कि सरूल में तो वीजन हो रहा है कि लिए बिना प्रहाय निरे से समझ माना चाहिए प्रहाओं का तो भूचाल आ जाएगा वह अलग बात है फिलाल यहां समझ मा गया बापिस आ जाओ तीन काम समझ मा गया अगला पॉइंट एखो कि कुछ घर में एक्स्ट्रा मेमरी होता है जो अधर वर्ड में आता है हाँ यह उस एक्स्ट्राव होता है जिसको इसको अलगी रह शांति रहें दो उसपर नियम अलगा हो गा हाँ उसको बोलते हैं स्पेस्पिक रूल A specific rule यह एस तो a special rule special rule खतम कानी यही तीन rule पे पूरा narration बेस्ट है अधारीत है अगर तीन बात आप वो समझ में आ गया तो आगर जो प्रहाओं का समझ में आ जाएगा अगर तीन बात नहीं समझ में आ जाएगा तो आग़ भी दिकत होगा अब इन सबके साथ भरव जैसे में कहा तो भरव का मतलब क्या प्रह था टेंस? भरव का मतलब टेंस और सब्जड का मतलब परसं तो परसं और टेंस का ग्यान होना चाहिए बागी चैशे प्रहाया हूं अधर बड़ इक्सटा हूं उसी खा दूंगा अगर यह टेकनिकल टर्म आपके दिमार में गया कि हां बात सर सही कह रहे हैं भाई हटेगा तो मीलेगा तो ही दुनों मीलेगा अगर ऐसा बिभारी ग्यान आपके पास है तो आपके लिए हल्व बना दे रहा हूं और अगर कहीं दिकत तो पुछ लो जो बचा फर्स टाइम प तो इंडेक्ट बनाने किने कितने नियम होंगे तीन पहला मास्टर दुसरा तिसरा सब उंगलियों प्याद रखना आपको यह बात लिखा तो लिखा पर बिए गया इंवेट कॉमास रिपोर्टिंग वर रिपोर्टेड स्पीच हेडि मना ये रूल्स पर चेंजिंग डिरेक्ट इंटू इंडरेक्ट हैडि मना दो मास्टर रूल बना लिए हैडिंग मैं क्या किस्मात हूं बनाओ मास्टर रूल क्या कह रहा हूं कि सब्जेक्ट प्लस भार्व यहां दिया हमने कॉमा यहां दे इनवर्टेड इसका नाम क्या है इसका नाम आरेस हमने कहा था कि कॉमा इन्वर्टेट कॉमा हटाऊंगा तो क्या लगाऊंगा और कहा था इसके नेचर को जाना पड़ेगा तो इसका नाम है आरेस नेचर क्या है हो सकता है कि आरेस क्या हो क्या हो यह हो यह हो अच्छि बात यह कहता है कि अगर असर्टिव होगा अप्टेटिव हो क्क्लामेट्रि हुआ तो अगर यह बला statement अससर्टिव हो पहला क्या है दूसरा तीसरा चौथा पाँचवा तो कह रहा है कि पहला तीसरा और पाँचवा में क्या लगा देना तीसरा नहीं सांती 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 पहला चौथा और पाँचवा में क्या लगा देना यह तीन में दैट आ गया अब तुम्हें पहचान में आना चाहिए कि असर्टिव दिखता कैसा है ओप्रटेटिव दिखता कैसा है इंपरेटिव दिखता कैसा है यह पहचान तुम्हें पता होना चाहिए तो यह सब पहाद चुकाऊं पहले पाद चुका हो ना तो assertive में क्या लेगा क्या आप देट लेगा conjuncts नहीं हाँ पर देट कहां लेगा जी इन दोनों को जोड़ने के लेगा इससे मतलब नहीं है कुछ भी बस इसको पहचानूंगा बस इसको बस पहचानूंगा और सिधा यहाँ पर देट चुपके से जोड़ने का मेडियेटर है मिलाने वाला कौन है देट अगर sentence interrogative है क्या है जी तो interrogative पहाया था दो तरह का एक कहा था विदहेल पॉफ आइजलरी भर क्या लगाना इफ या विदर और अगर डबलु एच से स्टार्ट हो तो सेम डबलु एच फिर समझो अगर sentence यहाँ पर लिखा है आर यू गोईंग आर यू तो यहाँ लगाना इफ या वेदर यहाँ लिखा मिले वाट इस यूर नेम तो वाट वेर आर यू गोईंग वेर वेर डूई लिव वेर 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 डूई कम वेर जो इंप्रोगेटिव इसमें रहेगा उसी को यहाँ छाप देना है टेंसा ही नहीं नरेशन से असान को टॉपिक है इन दुनिया में समझा अगर sentence इंप्रेटिव है तो क्या लगाओगे इंप्रेटिव अटो तू उताव लग्सकू